हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल Rekha's Beauty World में। दोस्तों मैं आप लोगों को इस चैनल पर करवा रही हूँ फुल प्रोफेशनल ब्यूटिशियन का कोर्स, जिसमें मैं आपको skin, makeup एंड हेयर तीनों चीजों की प्रॉपर पूरी नॉलेज देती हूँ थ्योरी एंड डेमो के साथ। तो दोस्तों अभी हमने मेकअप में स्टार्ट किया था color theory का टॉपिक। color theory का टॉपिक हम कर रहे थे, जिसमें मैं आप लोगों को color theory में क्या क्या चीजें करा चुकी हूँ वो मैं आप लोगों को एक बार बता देती हूँ। हम कर चुके हैं व्हाट इज कलर, कलर क्या होता है, color theory क्या होती है, कलर व्हील क्या होता है एंड टाइप्स ऑफ कलर किया। उसके बाद हमने देन उसके बाद मैंने आप लोगों को कलर स्कीम करवाया, जिसमें हमने कॉम्प्लीमेंट्री कलर स्कीम किया, एनालॉग कलर स्कीम किया, ट्रायडिक कलर स्कीम किया एंड उसके बाद हमने split complementary colour scheme, rectangle colour scheme and squirrel colour scheme. तो ये सारे टॉपिक जो color theory के हैं कलर व्हील में वो हम कर चुके हैं। उन सारी वीडियोस का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो इस वीडियो को देखने के बाद आप वो सारे वीडियोस भी जरूर देख लीजिएगा, ताकि आपका color theory का जो टॉपिक है वो अच्छे से क्लियर क्लियर हो जाए और आप अपने नोट्स को अच्छे से कंप्लीट कर पाए। तो सभी वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों को कराने वाली हूँ monochromatic colour scheme in detail. क्या होती है monochromatic color scheme, कैसे हम इसका यूज करते हैं। तो वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल एंड डिटेल वीडियो है, तो वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखिएगा फुल नॉलेज के लिए बिना स्किप किए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों monochromatic colors, मोनोक्रोमैटिक का मतलब होता है, मोनोक्रोमैटिक को अगर हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं तो बनता है मोनो प्लस क्रोमैटिक। मोनो का मतलब होता है सिंगल एंड क्रोमैटिक का मतलब होता है रंग, यानी कि मोनोक्रोमैटिक कलर में एक सिंगल कलर का यूज होता है, एक रंग का यूज होता है और उस एक बेस रंग का यूज करते हुए हम अलग अलग तरह के रंग बनाते हैं। उस एक रंग से ही हम अलग अलग तरह के रंग बनाते हैं, मतलब उस एक रंग का ही हमें गहरा, हल्का इस तरह के रंग हमें मिलते हैं मोनोक्रोमैटिक कलर्स में। ठीक है, जैसा कि डेफिनेशन में भी लिखा हुआ है कि monochromatic colours are all the colours of a single hue. एक ही रंग के सभी रंग होते हैं, कलर एक ही होता है, उस एक ही रंग के अलग अलग तरह के हमें शेड्स, टिंट एंड टोन मिलते हैं उस एक ही रंग से। ह्यू रंग के लिए ही दूसरा शब्द है, यहाँ पर हमारा ह्यू यूज हुआ है, तो इसका जो ह्यू का मतलब होता है वो कलर ही होता है, कलर को हम ह्यू भी बोलते हैं। आप कुछ घबराइएगा मत कि ये ह्यू क्या है, कलर को ही हम ह्यू बोलते हैं। जैसे कि आप बोल सकते हैं कि कलर का जो सेकंड नेम है वो हमारा ह्यू है, जैसे आपके भी दो नाम होते हैं तो सेम उसी तरीके से कलर के भी हमारे दो नेम है, कलर एंड ह्यू। ठीक है, मोनोक्रोमैटिक कलर्स में जो भी कलर स्कीम्स आती हैं, योजनाएं आती हैं, वो हमारी एक बेस रंग से ली जाती हैं। एक बेस रंग होता है उसमें और उस बेस रंग के हमें टिंट, टोन एंड शेड हमें मिलते हैं। तो आप कह सकते हैं कि मोनोक्रोमैटिक कलर्स में तीन टर्म्स का यूज होता है, कौन कौन सी टर्म्स का यूज होता है? शेड, टिंट एंड टोन। ठीक है, मोनोक्रोमैटिक कलर में कलर एक ही होता है, लेकिन उस एक कलर का हमें क्या क्या चीजें मिलती है? टिंट मिलता है, शेड मिलता है एंड टोन मिलता है। तो monochromatic colors में तीन टर्म्स का यूज होता है, टिंट, शेड एंड टोन। फटाफट से कमेंट में लिख दीजिए कि monochromatic colors में कौन कौन सी टर्म्स का यूज होता है। आप टाइप करके लिखेंगे तो फिर आपको याद रहेगा कि monochromatic colors में हमारा आता है टिंट, शेड एंड टोन्स। ठीक है, लिख दिया आपने। चलिए आगे बढ़ते हैं हम अपना। तो सबसे पहले हमारे मोनोक्रोमैटिक कलर में सबसे पहला आएगा हमारा शेड। शेड क्या होता है? शेड अगर ब्लैक मिलाते हैं, कोई भी हमने एक कलर लिया, उस एक कलर में अगर हम ब्लैक कलर मिलाते हैं तो हमें डार्कर वर्जन होता है उसका, ठीक है, डार्क कलर मिलेगा, तो जिसे हम शेड कहते हैं। अगर हमें किसी कलर का डार्क कलर मिल रहा है तो वो हमारा शेड होता है। ठीक है, शेड यानी कि डार्क कलर, इतना ध्यान रखना। जैसे आपने रेड कलर लिया, रेड कलर में आपने ब्लैक को मिक्स किया तो आपको डार्कर की तरफ जाएंगे, फिर थोड़ा सा और ब्लैक मिक्स करेंगे और डार्कर की तरफ जाएंगे, फिर थोड़ा सा और ब्लैक मिक्स करेंगे, फिर और डार्कर की तरफ जाएंगे। इस तरह से आपको रेड कलर का जो शेड है वो डार्कर की तरफ मिलेंगे। रेड कलर के आपको काफी सारे शेड्स मिल जाएंगे जिस जिस क्वांटिटी में आप ब्लैक को उसमें मिक्स करते जाएंगे। जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, जिस भी लेवल तक आप शेड चाहते हैं रेड कलर का ब्लैक में, तो उस उतना ब्लैक आप उसमें अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार उसमें मिक्स करते जाएंगे तो आपको रेड कलर के अलग अलग तरह के शेड्स मिलते जाएंगे। कलर हमारा एक ही था रेड, उसको हमने उसके काफी सारे शेड्स बना लिए, तो ये हमारा हो गया मोनोक्रोमैटिक कलर। ठीक है, तो शेड आपको ध्यान रखना है, शेड होता है डार्कर की तरफ और उसमें हम मिक्स करते हैं ब्लैक कलर। ब्लैक कलर अगर मिक्स कर रहे हैं तो आपको शेड मिलेगा। क्लियर हो गया शेड क्या होता है। नेक्स्ट दोस्तों हमारा tone. If grey is added to the pure hue the result is a different tone. अगर आप किसी भी कलर में ग्रे कलर मिक्स करते हैं तो आपको एक अलग ही रंग मिलता है, वो हमारा टोन कहलाता है। सेम उसी तरह से जैसे हमने शेड में ब्लैक कलर मिक्स किया, सेम इसी तरीके से अगर आप किसी भी कलर में ग्रे कलर मिलेंगे तो उसको आपको अलग टोन उस कलर का मिलेगा। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा टिंट। टिंट क्या होता है? टिंट मतलब बहुत किसी चीज का हल्का सा, है ना, कि बोलते हैं ना हल्का सा टिंट आ रहा है इसका, तो वही होता है टिंट मतलब लाइटर। लाइटर की तरफ जाना है हमें, आ, कलर का हमें हल्का वर्जन मिलेगा, लाइट कलर मिलेगा। जब हम किसी भी कलर में if white is added to pure hue, अगर आप एक प्योर कलर में व्हाइट कलर मिक्स करेंगे the lighter version is called tint, तो आपको उसका लाइटर वर्जन मिलेगा, वो हमारा टिंट कहलाता है। ठीक है, कोई भी कलर लीजिए आप, ब्लू कलर आपने लिया, उसमें आपने एक ड्रॉप ब्लू कलर लिया, एक ड्रॉप आपने व्हाइट कलर उसमें मिक्स किया, तो उसका आपको हल्का सा टिंट मिलेगा।
ब्लूइश कलर कलर का, तो वो हमारा टिंट हो जाता है जो कि लाइटर की तरफ जाता है, ठीक है। तो शेड डार्कर की तरफ जाएगा, टोन एक अलग ही टोन में आपको रंग मिलेगा एंड टिंट जो कि लाइटर की तरफ जाएगा, लाइटर कलर आपको देगा एक ही कलर के। आपको जैसे ब्लू कलर है, ब्लू कलर में जिस जिस क्वांटिटी में आप कलर व्हाइट कलर को मिक्स करते जाएंगे उसके अलग अलग आपको टिंट मिलते जाएंगे। ब्लैक कलर मिक्स करते जाएंगे तो उस कलर के आपको अलग अलग तरह के शेड्स मिलते जाएंगे। तो एक ही कलर के आपको बहुत सारे कलर मिल जाते हैं अलग अलग शेड, टोन एंड टिंट में। तो इस तरह से ये हमारे monochromatic colors होते हैं जिन्हें हम shade and shade, tone and tint में आ, हमें मिलते हैं, ठीक है। तो अभी मैं आपको इसको एग्जाम्पल से समझाती हूँ, बनाकर दिखाती हूँ किस तरह से आपको और इजीली समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों अभी मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से आप monochromatic colors को बना सकते हैं, ठीक है। मोनोक्रोमैटिक कलर्स में हमारे कितने टर्म्स है, तीन टर्म्स है, शेड, टिंट एंड टोन। तो सबसे पहले हम बनाएंगे शेड। शेड बनाने के लिए आपको कौन सा कलर मिक्स करना है, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए। मैंने अभी आपको बताया कि शेड बनाने के लिए आप किसी भी कलर में कौन सा कलर मिक्स करेंगे, ब्लैक कलर मिक्स करेंगे, ठीक है। किसी भी कलर में आप जब ब्लैक कलर मिक्स करते हैं तो आपको उसका अलग अलग तरह के आपको शेड मिलते हैं, जिस जिस भी क्वांटिटी में आप उसकी मिक्सिंग करते हैं, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो अभी हम शेड बनाते हैं। तो सबसे पहले हमने ब्लू कलर ले लिया, आप कोई भी कलर ले सकते हैं, जिस कलर का भी आपको शेड चाहिए, अलग अलग monochromatic colors चाहिए। तो सबसे पहले हमने ब्लू कलर ले लिया, तो मैं ये ब्लू कलर लूंगी हल्का सा, ये मैंने ब्लू कलर ले लिया। देन मैं इसमें मिक्स करूंगी हल्का सा ब्लैक कलर, तो हमें इसका थोड़ा सा डार्क वर्जन हमें मिलेगा, इसका एक अलग तरह का हमें शेड मिलेगा, ठीक है। तो ये मैंने मिक्स कर दिया। ये हमारा प्योर ह्यू है, मतलब प्योर ब्लू कलर है। इसका अलग शेड बनाने के लिए हमने क्या किया, इसमें ब्लैक कलर मिक्स किया, तो हमें ये एक अलग ही शेड मिला। तो ये देखिए, ये हमारा प्योर ब्लू और ये ब्लू का शेड डार्क वर्जन में। शेड में क्या जाएगा, हमारा कलर डार्कर की तरफ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों ये हमें एक ब्लू का शेड मिल गया। इसी तरह से अगर हम इसको और भी शेड बना सकते हैं कलर की मिक्सिंग करके। ये मैंने ब्लू कलर लिया थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में, उसके बाद मैंने इसको मैं हल्का सा ब्लैक कलर मिक्स किया, तो एक और शेड हमें मिलेगा इस तरह से, जो कि डार्कर की तरफ जाएगा। इस तरह से आप monochromatic colors में शेड्स को बना सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये भी हमारा ब्लू कलर है, लेकिन ये थोड़ा और डार्क शेड हमारा हमेशा डार्कर की तरफ जाएगा और टिंट हमारा लाइटर की तरफ जाएगा। इसी तरह से दोस्तों एक और शेड बनाते हैं हम।
इस तरह से दोस्तों हमारे शेड बनते जाएंगे। आप इस तरह से अपने शेड्स को बना सकते हैं। तो ये हो गए हमारे शेड। तो दोस्तों मोनोक्रोमैटिक कलर में आपको टिंट चाहिए, ठीक है। तो टिंट बनाने के लिए हमें क्या करना है, किसी भी प्योर कलर में आपको मिक्स करना है व्हाइट कलर, ठीक है। कोई भी एक प्योर कलर ले लीजिए, आपको उसमें व्हाइट कलर मिक्स करते जाना है, तो हमारा जो कलर होगा वो लाइटर शेड की तरफ जाएगा। लाइटर कलर आपको चाहिए तो आप मिक्स करेंगे व्हाइट कलर। तो ये दोस्तों हमारा प्योर कलर हो गया एंड इसका टिंट चाहिए हमें, तो क्या करेंगे हम, हल्का सा प्योर कलर लेंगे एंड इसमें मिक्स करेंगे हम बहुत हल्का सा वाइट कलर। तो ये हमें हमारा बन गया टिंट, इस कलर का टिंट। ये देखिए हो गया ना, थोड़ा सा डिफरेंट कलर में इसका टिंट बन गया। ये ये एक टिंट बन गया। अभी हम इसके और भी बना सकते हैं कलर को मिक्स करके, कलर की क्वांटिटी को मिक्स करके। और लाइट चाहिए तो हम वाइट ज़्यादा लेंगे, फिर और लाइट चाहिए तो उससे ज़्यादा हम वाइट लेंगे, प्योर कलर कम लेंगे। तो इस तरह से आप बनाते जाएंगे। ये बन गया हमारा एक शेड। एक और शेड बनाएंगे हम, तो क्या करेंगे हम, एंड इसमें हम मिक्स करेंगे वाइट। जितना हमने इसमें मिक्स किया था उससे थोड़ा सा ज़्यादा, क्योंकि हमें इसका लाइट टिंट चाहिए, इससे भी लाइट कलर चाहिए हमें। तो अभी हमारा बनेगा नेक्स्ट कलर, नेक्स्ट टिंट इस कलर का इस तरह से, ये लाइटर लाइट लाइट होता चला जाएगा। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। ये देखिए हो गया ना, इससे लाइट से। तो इस तरह से हम अपने monochromatic colors को बना सकते हैं, जो कि मेकअप में हम बहुत इजीली यूज़ कर सकते हैं और बहुत अच्छा मेकअप लुक क्रिएट कर सकते हैं monochromatic colors से। अभी मैं आगे आपको बताऊंगी कि monochromatic makeup look क्या होता है, monochromatic makeup look किस तरह से आप बना सकते हैं, monochromatic colors मेकअप में आपको किस तरह से हेल्प करते हैं, ये सारी चीज़ें भी मैं आपको बताऊंगी। तो इस तरह से हमारे ये लाइटर की तरफ जाते जाएंगे, ठीक है। तो ये हो गए शेड हमारे जो कि डार्कर की तरफ जाएंगे एंड ये हो गया हमारा टिंट जो कि हमारा लाइटर की तरफ जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा मोनोक्रोमैटिक कलर्स में टोन। टोन हमें कैसे मिलता है, किस तरह से हम टोन बनाते हैं कलर्स का। कोई भी प्योर कलर होगा उसमें अगर आप ग्रे कलर मिक्स करते हैं तो हमें मिलता है टोन, ठीक है। तो ग्रे कलर इट मीन्स कि हम उसमें व्हाइट एंड ब्लैक दोनों कलर मिक्स करेंगे, क्योंकि ग्रे कलर कैसे बनता है, व्हाइट एंड ब्लैक को मिक्स करने से हमारा ग्रे ग्रे कलर बनता है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा प्योर प्योर कलर, ठीक है। एंड ये हो गया हमारा ग्रे कलर जो व्हाइट एंड ब्लैक के कॉम्बिनेशन से बनता है। तो ये हमारा प्योर कलर हो गया। अभी हम लेते हैं अपना कलर, जो भी हमें कलर लेना है, कोई भी कलर ले सकते हैं आप। ये मैंने प्योर कलर ले लिया। अभी मैं इसमें मिक्स करूंगी व्हाइट कलर, तीनों में इक्वल क्वांटिटी में मिक्स कर रही हूँ। उसके बाद हम मिक्स करेंगे ब्लैक कलर।
ठीक है, तो एक अलग ही कलर तरह का कलर हमें मिलेगा। ये देखिए, ये मैंने मिक्स कर दिया। इसमें येलो थोड़ा कम है तो अभी हम थोड़ा सा येलो और ले, ले लेंगे। तो इस तरह से दोस्तों ये वाला कलर हमारा बन गया। जब हम इसमें प्योर कलर में जब हम ग्रे कलर मिक्स करते हैं तो हमें एक अलग ही कलर मिलता है इस तरह से। तो आप इस तरह से इसके भी अलग अलग कलर टोन के बना सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये बन गया हमारा येलो कलर था। येलो को हमने ग्रे से मिक्स किया तो एक अलग ही तरह का कलर हमें मिल जाता है। ये देखिए, इसमें हल्का सा येलोइश आपको इसका अंडरटोन जो है वो आपको येलो नजर आ रहा है, लेकिन कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। तो कलर जो होता है वो टोन में बिल्कुल चेंज हो जाता है, एक अलग ही तरह का कलर हमें मिलता है। तो इस तरह से आप टोन बना सकते हैं monochromatic colors में। अभी हम इसमें थोड़ा सा और कलर की क्वांटिटी को बढ़ा देंगे तो इसका एक और अलग ही कलर आ जाएगा। इस तरह से आप टोन बना सकते हैं। देख रहे हो आप, अलग अलग तरह के कलर में आप टोन बना सकते हैं, टिंट बना सकते हैं एंड शेड बना सकते हैं। तो monochromatic colors में आपके इस तरह से कलर बनते हैं। ये थोड़ा सा अलग, ये थोड़ा सा और डिफरेंट हो गया क्योंकि इसमें कलर की जो क्वांटिटी है वो डिफरेंट हो गई। ठीक है, ठीक है, इस तरह से आप monochromatic colors में बहुत इजीली कलर के शेड, टिंट एंड टोन बना सकते हैं, जो कि हमें आई मेकअप में, पूरे मेकअप में, ओवरऑल मेकअप में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। monochromatic makeup look क्रिएट कर सकते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है देखने में, लुक बहुत अच्छा आता है monochromatic makeup look का। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी monochromatic makeup look क्या होता है, मोनोक्रोमैटिक कलर्स का यूज हम कैसे करते हैं मेकअप में, किन किन कलर्स का यूज करते हैं, कैसे कैसे यूज करते हैं, क्या होता है monochromatic makeup look, ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में इन डिटेल मैं आपको बताऊंगी सारी चीजें। तो इस तरह से दोस्तों आप कलर्स के टोन बना सकते हैं। ठीक है, तो monochromatic colors क्या होता है, monochromatic colour scheme use the tint, tone and shade of one colour. One colour में जब हम शेड, टिंट एंड टोन का यूज करते हैं और उन तीनों चीजों का यूज करते हुए अलग अलग तरह के कलर्स बनाते हैं शेड में, टिंट में, टोन में, तो वो हमारा होता है मोनोक्रोमैटिक कलर, जो कि मेकअप में बहुत ही ज्यादा हेल्प करते हैं आपको बहुत अच्छा लुक देने में। monochromatic makeup look क्या होता है दोस्तों, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। Monochromatic makeup look, monochromatic colours का आप यूज कैसे करेंगे मेकअप में, ये सारी चीजें इन डिटेल में आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो उसके लिए अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, पास ही बने बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और color theory के सारे वीडियोस का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है बॉक्स में, तो आप उन सारे वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा, अपने नोट्स बना लीजिएगा। आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा।
और फटाफट से जल्दी से मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनों का, और यूं ही प्यार बांटते रहिए। Take care, thanks for watching, love you all, bye bye.